नमस्कार आप देख रखे हैं विकास च्रील हर्याना और मैं हूँ अर्चना कौशन मुखे मंति मनोहलाल का दावा है कि उनके कारेकाल के करीब साढ़े आठ साल में प्रदेश में हर उस व्यक्ति का हिद्ध्यान में रखा गया जो पिछली सरकार में खुद को शोश्रित वंचित महसूस करते थे लेकिन अब बिना किसी भेद्भाव के उन सभी गरीब परिवारों तक मदद पहुच्चाए जा रही है जिने वाकरी सरकार से मदद की दरकार थी प्रदेश में अंदाता किस्तिती किसी से छिपी नहीं रही है मिटी से सोना उगाने वाले किसान आय दिन अपनी बधाली पर आंशु बहाने को मजबूर थे लेकिन मुख्यमंत्री मनोहलाल का दावा है कि उन्होंने अपने कारेकाल में किसानों की बधाली दूर करने को लेकर हर संभ़ परियास की जिससे अंदाता की चुनोतियां कम हो सके कनाल सित्र डीम्ड युनिवस्टी के दिक्षांत समारोखों में मुख्यमंत्री मनाहुलाल नी खेती किसानों से जुड़े मुद्दे पर अपनी राय रखी एस मौके पर देश की राश्ट्रपती द्रोपदी मुर्मू बतौर मुख करनाल सित्र राश्ट्रिय डेरी अनुसंधान संस्थान का उन्निस्वा दिक्षांत समारोखों आयोजित किया गया इस मौके पर देश की राश्ट्रपती द्रोपदी मुर्मू प्रदेश के मुख्या मनोहलाल कृषी मंत्री नरेंदर तोमर समेत कई गणमानने लोगों ने अपनी उपास्तिती दर्ज कराई इस दुरान सभी ने अपने संबोधन में हर्याना के विकास कार्यों की जम कर सरहाना की दूद दही का खाना अखाडे में पसीना बहाना दुनिया भर में हर्याना की यही पहचान है Deemed University के दिक्षांत समहरों में राश्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू ने इसका जिक्र करते हुए कहा कि आज हर्याना दुग्द उत्पादन में काफी आगे निकल चुका है राश्ट्रपती मुर्मू ने इसके लिए NDRI की टीम को बधाई देते हुए कहा कि दूध से बने खाद्य पदार्द हमारी संस्कृती का हिस्सा रहा है मा के दूध के साथ गाय का दूध स्वास्थे वर्धक माना गया है हिंदू धर्म में दूध को अमरित का स्थान दिया गया है अपने संबोधन में राश्ट्रपती द्रौपती मुर्मू ने कहा कि डेरियों में सत्तर प्रतीशत भागिदारी महिलाओं की है मुझे बताया गया है कि आशी यार दारा जारी रेंकिंग में एंडिया राई पिछले पांच बश्था से लागादार देश के सभी कृसी विश्वी सभी डालर में प्रत्थम स्थान पर बना रहा हुआ मैं इस उपलब्धी के लिए एंडिया राई की पूरी टीम को बहुत बहुत बढ़ाई देटी हुआ देवियों और सोजोनों दूद और दूद से जुड़े उत पाद हमेशा से भारत के खान पान और संस्कूपी से अटूट हिस्सा रही है बिस्स करके हर्याणा मुख्यमंत्री जी ने हम सब के सामने क्यूंकि यहां के बच्चे स्पोर्ट में ज्यादा तर भाग लेते हैं यहां बीरों का भी भूमी हैं संस्थान में जाते हैं मा के दूद के साथ गाई का दूद भी स्वास्त के लिए अमृत माना जाता है प्रीकमेद में कहा गया है गोशु प्रियोम अमृतं रख्षण माना अर्थाथ गोदुब अमृत के समन है जो रोगों से भी रख्षा जाता है दूद को पवित्र मना जाता है इसलिए इसका वयोग दिपताओं के अभिस्यक के लिए भी किया जाता है आज दी देश में बुजुर्गों द्वारा महिलाओं को दूदो नहाओ पुतो फोलों का असित पर दिया जाता है गाय और अन्यो पसुधन भारत्यों समाज और परंपराओं का अभिन्यों अंग्रे है जब बात किसान की होती है तो डेरी उद्योग खुद इसमें जुड़ जाता है दिक्षान समहरों के मौके पर बोलते हुए मुख्यमंत्री मनुहर लाल ने कहा कि आज हर्याना क्रिशी के क्षेत्र में बहुत आगे निकल चुका है देश के अन्य भंडार में हर्याना दूसरा स्थान रखता है कि हमारे से आगे प्रतिव्यक्ति दुख दुख उत्वादन पंजाब का है कैसे हम पंजाब से आगे बढ़ें और जैसे अर्याना का मेहत्ति व्यक्ति है और जिससे रूच्टी है अभी पुछले दुनों हमने कुछ बेरोज़गार यूकों को गरामिन ख्यतर के यूकों को उनसे एक सर्वे करान के बाद बूच्छा के आपका अगर साइक की रुची क्या है मुझे भी बड़ी परसनता हुई के साथ नड़ी वक्त दुख उत्वादन के लिए आगे आने के लिए तैयार है उनके लिए हमने बैंकिंग सेक्टर से बात की है हमने साजा डेरी कोपरेटे सेक्टर में धी इस विश्यक को आगे बनाने के लिए विज़ार किया है और संकल्प है कि देश को दूद की जो आवशकता है हमरा देश सहियों को से दुनिया का अबादी में सबसे बड़ा देश बन गया है 140 कोड की आवादी है और दूद की आवशकता भी नेंतर बढ़ रही है हम सब जानते हैं कि सभी जानवर दूद की आवशकता तो सबको होती है लेकिन वो प्रारंब के दो या तीन वर्ष दूद पर निर्वर रहते हैं उसके बाद उनका आहार बदल जाता है लेकिन यह सही होगी है कि हम और आप सारा जीवन दूद अद्वा दूद से बनी चीज़ें लेते हैं प्रिसी नाते से दूद की आवशकता की फूर्टी करना यह हमरे लिए एक चैलिंज भी है और NDRI मैं समझता हूँ जिस परकार की रिसर्च यह हो रही है अभी जैसे आज गिर नसल की जो एक प्लोन से एक बच्री उसका जो जन्म कराया है एक नए आप प्रियोग NDRI को मैं बहुत बदाई देता हूँ और इस परकार की प्रियोग से नसल सुधार की प्रियोग से दूर का उत्तादमी बहेगा ऐसा भा मानता हूँ एक तरफ हरियाना क्रिशी के क्षेत्र में दुनिया में मिसाल पेश कर रहा है तो दूसरी ओर चुनोतियों की भी भरमार है मुख्यमंत्री मनोहरलाल ने इस पर चिंता जाहिर करते हुए कहा कि हमें अच्छे स्वास्थे के लिए अन्न की गुणवत्ता में सुधार करने की जरूरत है पानी को कैसे अधिक से अधिक बचाए इस पर किसानों को सोच ना हुगा विशेश तरपर क्योंकि हरियाना का मुख्य मंत्री तो बन हूँ लेकिन उससे पहले करनाल के दहाय कोने के नाते भी मैं आपका बहुत वोगी मन मुखता साथियो एंडियाराइक के बारे विज़े से बताया स्थापदी वर्ष 1923 वे प्रारभ हुआ करनाल में तो 1925 में ही सापना हुई इससे पहले बैंगलोर में इसकी सापना हुई थी और पिर जैसा बताया उनिसो नवासी में एक दीम उनिवस्ती का दरजादी एंडियारा कोई मिला है तब से निर्णतराव को एक प्रगति कर रहे हैं और एंडियाराई का जो यहां लग किछले सालों में चात्र पढ़ने के लिए आए मन में संकल्प होता जब पढ़ने के लिए आदमी आता है शिक्षार्थ आईए सेवार्थ जाईए आज आपको डीरी मिली है शिक्षा के डिगरी मिली है लेकिन जो सेवा के लिए भार जाएंगे तो काम करना होगा यहां की शिच्छा का अनुरूप यहां के ग्यान का अनुरूप हम काम करेंगे तो सेवा का परमान तो उस काम के कारण से हम को मिलेगा जैसा पूरू छात्र बहुत बड़े-बड़े स्थानों पर यहां पहुंचे हैं अभी मैं हमारे बीच में डॉक्टर बियन माथुर जब यहां आये थे तो मुझे मालूम है कि बहुत सी संसाओं में आप बड़े अच्छे पदों पर रह करके सेवा करते रहे हैं तो एंडियाराई के हमारे कुलपती महोदय को जरूर आग्रे करूँगा अपिल करूँगा कि इतना अच्छा संस्तान और ऐसे आउसे पर हमारे पुराने विदासी पूरू छात्र उनको बलाने का भी बड़ा अच्छा प्रसंगी यह बन सकता है यहां एंडियाराई के बहुत से चाक्रे से हैं जो राष्टिये संसाओं में सेवा संसाओं में इसका विद्धार और इसका संदेश बहुत दूर तक जाएगा ऐसा मेरा अपिल है मनोहर लाल ने कहा कि खेती को लेकर डिगरी अपनी जगह हो सकती है लेकिन किसानों को भी अपना अनुभव होता है जिससे हमें सीखने की जरूरत है मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कहा कि हमारा फोकस विभिन माध्यमों से किसान की आमदनी बढ़ाने पर है हम लोग शिक्षा लेकर के उपाधी लेकर के हम जाएंगे जब फिल्ड में जाएंगे तो एक विशे भारतवास की जो विशेष्टा है वो विशेष्टा ये है के हमेरे खेती करने वाला जो किसान है उसकी अपने तरह के अनुभव है अपने तरह के अनुभावाँ से पहले ही इन सब बातों का ध्यान में रखता रहा है कि अगर मौसम खराद होता है तो किस प्रकार की फसल को हमको यानि कैसी उसका बचाओ करना चाहिए अगर पानी कम ज़ादा है उसमें किस प्रकार का करना चाहिए और मिट्टी की गुणता क्या है कौन सी फसल भवाई करनी चाहिए हम क्रिशी अनुसंधान तो अब लेटली बहुत 40-50 वर से कर रहे हैं लेकर मारा किसान परंपरागत खेती जिनका अपना अनुभाव है वो अनुभाव बिना शिक्षा के उसने प्राप्त किया है लगातार खेती जबसे मैं समझता हूँ मनुष्य मनुष्य की प्रगती खेती के साथ साथ होई है अगर ये खेती ना होती इस प्रकार की तो मनुष्य जिवन वास्तों में तो इस परकार से जैसे हम प्रगती कर रहे हैं शायादी कर पाता है तो हम उस अनुभवी किसान की बात को विधान रखें देश के मौसम की जान रखें शरीर की आउशकता को विधान रखें इसका अगर हम सर्च करेंगे तो निश्य रूप से हम जहां आगे बढ़कर के आत्मनर्भ हुए हैं वैसे गुणवत्ता के रूप में अपने उस परकार के काम को भी आगे बढ़ा पाएंगे और जोट छोटी होती जा रही है छोटी जोट के कारण से परिवार बढ़ रहे हैं तो हमको एक ऐसा क्रिशी का मॉडल जिसको एक एक गरत क्रिशी मॉडल ये कह सकते हैं इसमें भी कुछ नए अनुजंदान नए प्रियोग करने पढ़ेंगे बहुत शुरू हुए हैं खेती के साथ साथ डेरी फार्मिंग शुरू हुआ है मश्रूम फार्मिंग शुरू हुई है कहीं मदुमक्खी फार करें इसको दुरूर धान करें अच्छी बात यह है कहिसार में ही लुवास इनुवस्टी ये भी इस पर काम कर रही है वशुपालन के उपर बहुत काम हो रहा है अभी हम पीछे आज रास्टबिन मौदया के साथ जो प्राते कल का करकम था एंडियार आई में करनाल में वो क से बनाई है और सब संस्तान इवन इसराइल के जो एक्षेलेंस सेंटर्स हैं वो भी हमने बनाए हैं ताकि किसान को क्रिशी के माध्यम से कैसे उसको आमनने उसकी अच्छी की जाए मात्रा बढ़ाई जाए बहुत से ऐसे फिल्ड हैं क्षेत्र हैं मैं तो चाहूंगा कि इस कई खदम उठाई हैं जिसका किसानों को लाभ मिल रहा है मनुहरलाल का दावा है कि उनके कारेकाल में किसानों के स्थिती पहले से बहतर हुई है ब्यूरो रिपोर्ट सूर्या समाचार किसानों की उन्नती ही देश की प्रगती है इस सोच के साथ मुख्यमंति मनुहरलाल ने किसानों के हित्मे एक के बाद एक कई कादम उठाए हैं जिसका लाभ प्रदेश के हजारों लाखों किसानों को मिल रहा है किसानों ने अब परम परागत खेती को पीछे छोड़कर आधुनी खेती पर बल देना शुरू कर दिया है जिससे छोटे बड़े सभी किसानों को सालाना लाखों रुपई की आमदनी हो रही है देखे इस रिपोर्ट किसान होगा जब खुशाल तभी भारत बनेगा महान अन्य दाता के खुशाली को लेकर ऐसी बातें हम सभी सुनते आए हैं लेकिन देश में किसानों की बदहाली भी किसी से छिपी नहीं रही है देश का पेट पालने वाला किसान कई बार खुद भूके पेट सोने को मजबूर होता है कभी प्रकृती की मार तो कभी बाजार में फसलों का सही भाव नहीं मिलना किसानों के सामने बड़े संकट के रूप में होते हैं खेती किसानी घाटे का सौधा कहलाने लगा है, जिससे कई बार अन्नदाता अपने हालात पर आंसू बहाने को मजबूर होते हैं। प्रदेश के मुख्या मनोहरलाल खुद किसान परिवार से आते हैं, लिहाज़ा उन्होंने किसानों के इस दर्द को महसूस किया है, और पिछले आठ सालों में कई ऐसी योजनाये चलाई हैं जिसका लाभ प्रदेश के किसानों को मिल रहा है। मुख्यमंतरी मनोहरलाल किसानों से आवान करते नहीं ठक रहें, कि परमपरागत खेती को छोड़कर आधुनिक दोर तरेखे से खेती किया जाना लाभकारी है। ऐसा कर किसान न सिर्फ अपनी आमदनी बढ़ा सकेंगे, बलकि प्राकृतिक संसाधनों जिसे पानी की भी कम खपत होगी। प्राकृतिक खेती के उपयोग, उसके लिए नैचुरल खेती के उपयोग, ये सारे करने होगे। और फिर उसकी मारकिटिंग करनी होगी, क्योंकि आज और्गनिक के लिए त्यार तो बहुत लोग है, खरीदार कई वार नहीं होते हैं, उसका अनाज पैदा होने के बाद, मंडी में जाने के बाद पता नहीं लगता कि ये प्राकृतिक है के नहीं है, ये और्गनिक है के न रहें, के नाचुरल खेती के ओपर सबसीडी मिलेगी, थोड़ी मातरा कम भी हो तो भरपाई सरकार करेगी, लेकन उस बिमारी में से बाद निकलना है, पानी की कमी, माइक्र इर्गेशन, इसके प्रोजेक्ट बनायेंगे, उसके लिए सरकार खूब पैसा खर्च कर रही है, 85% सबसीडी, जो किसानों का समू अपलाई करता है, उसको हम 85% देते हैं, 15% ही उससे लेते हैं, 15 इसलिए लेना पड़ता है, कि भाई थोड़ो उसको भी लगए कि मेरा अपना है यह, मुख्यमंत्री मनोहरलाल के भरोसे पर उतर कर, जो किसान पारम पर एक खेती को छोड़कर आधुने खेती को अपना रही है, ऐसे किसानों को प्रदेश सरकार की ओर से प्रगतिशील किसान सम्मान से सम्मानित किया जा रहा है, मुख्यमंत्री मनोहरलाल की सोच उन किसानों को प्रेरित करना है, जो अभी भी पारम परिक खेती कर रही है, तो हम इनको पकड़ेंगे, कि अगर कुछ सीखना तो किसान से सीख लो, हो सकता है, हमारे क्रिशी भी शुद्याले से भी जादा जानकारियां ये किसान रखते होंगे, हर एक तरह के रिसर्च में हमारे किसानों को, और उसमें भी हर्याना में प्रगतिशील किसान बहुत है मुझे पता कि आज से छे साल पहले मने एक बार आकड़ा इकठा कराया था, उस समय साड़े 500 किसान ऐसे थे जो प्रगतिशील थे, हमने का कि प्रगतिशील किसानों की योजना बनाओ, अपने जैसे 5 किसान और त्यार करो, ये टार्गेट दिया था, और उसमें प्रगतिश किसानों की संध्या बढ़ाई हो, और उनको कोई नाम मिला हो, एक आद को मिला है क्या? एक, दो, तीन, चार, पाक, साथ, आठ, दस, अभी दस, पंदराई हैं, मैं कहता हूं, सभी साड़े 500 जो उस लिस्ट में थे, उनको अपने जैसे किसान और बढ़ाने चाहिए, अरे भ हमारे वो, दादलू के, क्या ना मैं दादलू वाले, दादलू वाले, रणबीर सिंग, हरबीर सिंग, बैठें हरबीर सिंग, हरबीर सिंग, नहीं आए, हरबीर सिंग का करना है, कि मैं एक एक कड़ में अपनी खेती में 10 लाख रुपे कमाता हूं, एक साल में, 10 लाख रु प्रदेश का कोई भी किसान प्रगतिशील किसान होनी का गौरव पा सकता है लेकिन प्रथम पुरसकार उन किसानों को दिया जाता है जिसके पास 10 एकड या इससे अधिक खेती योगे जमीन है दृतिय पुरसकार उन किसानों को दिया जाता है जिनके पास 5 से 10 एकड खेती योगे जमीन है तृतिय पुरसकार के लिए किसान के पास 5 एकड जमीन होना आनिवार है जो किसान खुद को इस सम्मान का हकदार समझते हार्याना सरकार के क्रिशी तर्था किसान कल्यान विभाग के वेबसाइट पर जाकर ओनलाइन आवेदन कर सकते हैं बीरो रेपोर्ट सूर्य समाचार प्रदेश में किसानों की आमदनी बढ़ाने को लेकर मुख्यमंति मनोहरलाल ने कई योजनाएं चलाई है कई योजनाओं पर अभी काम जारी है छोटे किसानों को खास तरह की ट्रेनिंग दी जा रही है तो वहीं पर किसान मित्र योजना की जरीए बड़े किसानों के साथ छोटे किसानों को जोड़ा जा रहा है फसलों की सिंचाई के लिए पानी उपलब्ध करवाया जा रहा है मार्केटिंग पर विशेश फोकस किया जा रहा है ताकि प्रदेश का हर किसान खुशाल हो सके किसानों के नाम पर राजनीतिक रोटियां तो खुब सेकी गई चुनावी दावे और वादे भी हुए लेकिन इस बात से मुह नहीं मोड़ा जा सकता कि प्रदेश में कई ऐसे चोटे बड़े किसान हैं जिन्होंने खेती किसानी को नुकसान का सौधा मान लिया था साल 2014 में प्रदेश की कमान मुख्यमंत्री मनोहरलाल को मिली और तभी से किसानों को समझाने का प्रयास जारी है कि अगर आधुनिक तोर तरीके से खेती की जाए तो कम जमीन से भी लाखों की कमाई हो सकती है मश्रूम की खेती है डेरी फार्मिंग है मदमक्खी पालन है कहीं फूलों की खेती है कहीं जो भी कोई खेती के साथ मिला करके हम काम कर सकते हैं उन कामों की तरफ भी लोगों को आगे बढ़ाना पड़ेगा ताके थोड़ी जमीन भी है फसल जितनी होती है लेओ ज्यादा ज्यादा लेओ अच्छी फसल लेओ साथ में कोई नव कोई काम और कर लेगे और करेंगे तो उसमें से भी अपनी आमदन बढ़ेगी तुमितरो ये सब काम चाया वो क्वालिटी का है चाया बिमारियां खतम करने की बात है केमिकल और पैस् इसमें नई नई टेकनीक आखर हमारे कृष्णी विश्विद्याले इन से पेक्षा की जाती है रिसर्च करो जमीन उतनी है अच्छे दीज अच्छा उसमें किस परकार से उसके पौधे की क्वालिटी अच्छी हो सकती है उसके अंदर क्या क्या चीज़ें उप्योग की जा बगाया है कई संसाइं खड़ी हुई हैं कि हमारे इस काम में हो सयोग करें हमने मार्केटिंग बोर्ड ये बनाया है ताकि फ़सलों की खरीद का सिस्टम ठीक बन जाए MSP पर फसलें बिक जाएं हर्याना प्रदेश पहला प्रदेश ऐसा है कि 11 फसले MSP पर हमने घोशित की है सेंटर तो दो चीज़ा खरीता है ये हूँ और धान गन्ना हमारी मिले ले लेती है चौती फसल की गारंटी सेंटर नहीं देता है हमने उसके साथ-साथ और अन्य फसल बाजरा है मका है मूंग है कहीं तिलन है ये सारी चीज़ें बढ़ा करके सबसे ज़्यादा फसले MSP पर नहीं खरीदी जा सकती है मानो सरकार की लिमिटेशन है जो खरीदेंगे हमको उसका उपयोग भी करना पड़ेगा ज़्यादा हो जाएगी तो मंडी बेचना हम सोचते हूं उस घाटे को लेने की बजाए अगर किसान को भाव कम मिलता है तो सीधा पैसा किसान को दे दिया जाए उसके लिए हमने भावांतर भरपाई योजना लाकू की है बीश के लगबग सबजिया और फल इसके अंदर भावांतर भरपाई योजना दी है बाजरे म किसानों की आमदनी दोगुनी करने को लेकर मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने प्रगतिशील किसान ट्रेनर योजना की शुरुवात की है इस योजना के जरिये एक योग्य किसान को अपने आसपास के दस ऐसे किसानों को गोद लेना होता है जो कमजोर है और खेती की कम समझ रखते हैं इन किसानों को आधुनिक तरीके से खेती करना सिखाया जाता है फिर ये सभी 10 किसान, 10-10 और किसानों को अपने साथ जोड़ते हैं इसी तरह किसानों की एक चेन बनती जाएगी और एक किसान से दूसरे किसान प्रगतिशील किसान की श्रेणी में आते जाएंगे गोद लेने वाले किसानों को उनके कारे के अनुसार पुरस्कृत किया जाएगा प्रदेश में किसानों का एक बड़ा तबका आर्थिक रूप से कमजोर है जिन्हें सरकार की ओर से हर संभव मदद दी जा रही है लिकिन सरकारी मदद से एक कदम और आगे बढ़ते हुए मुख्यमंत्री मनोहरलाल ने प्रगतिशील किसान मित्र योजना की शुरुआत की है इस योजना के तहट एक मजबूत और सफल किसान को आर्थिक रूप से कमजोर और कम जानकारी वाले 100 किसानों को गोद लेना होता है फिर उस किसान को आर्थिक रूप से मदद करनी होती है और ऐसा कर सभी किसानों को सफल प्रगतिशील बनाना होता है जाहिर है मुख्यमंत्री मनोहरलाल की सोच इसके जरिये किसानों की आमदनी बढ़ानी के साथ प्रदेश के विकास को रफ्तार देना भी है ब्यूरो रिपोर्ट सूर्या समाचार तो देखा आपने मुख्यमंद्री मनोहलाल दिन रात किसानों के हित में लगे हुए हैं और योजनाय चलाकर लगातार किसानों को लाब पहुचा रहे हैं विकास चिल हर्याना में मेरे साथ आज के लिए इतना ही मुझे देजी अजासत कल किसी और मुद्दे पर फिर आपके सामने हाजिर होंगे नमस्का